नमस्ते, संकलेत बालविकास सेवायोजना, महिला आने बालविकास विभाग तरफ थी, आप सर्वदर्षकोनो स्वागत करू छो आपने दर महिनामा बेवखत मलिये छे उम्रे आंगनवाडी कारेक्रम्मा अने हवे अमे बाल घडतर नामनी 24 एपिसोडनी एक सीरीज लहिन आविराया छे आपने अत्यार सुधी बालकोना पुर्वप्रात्मिक शिक्षण अंगे कई रीते कार्य करू जो ये बालकोने एमा शुशु शिखवाडवामा आवे छे आपने घरे कई रीते प्रवरुतियों करी शक्के ए अंगे घणिवधी चर्चाओ करी छे एनी साथे साथे बालको माटे बाल बाल घीद वगेरे पर अमे दर्शावता आविया छे जे तमाम एपिसोड WCD गुजरातनी वेबसाइट अने WCD गुजरातनी यूट्यूब चैनल पर पर उपलब्ध छे जे आप फरिधी पन निहाड़ी शको छो आजे आपने बालकोनू खरेखर जीवन घडतर कई रीते थाई शके ए अंगे नी एक विस्त्रूत चर्चा करवा माटे सडंग 24 एपिसोड लईने प्रस्तुत थवाना छिए महिनामा बे वखत आई एपिसोड प्रशारित थशे हुँ माननिया अलपाबेन सोलंकी ने विननती करिश क्या कारेक्रेम अंगे विस्त्रूत महिती आपे अने हवे आगड आपने शू करवाना छिए ते अंगे पर अलपाबेन क्या शे अलपाबेन नमस्ते, पूर्व प्रात्मिक शिक्षान अंतर्गत उम्रे आंगनवाडी कारेक्रम ना 125 पिशोड पूर्ण थाया चे बाडको, मातापीता, वाली, आंगनवाडी कारेकर अने बाडकोनी संभाड राखता तमाम ने आ कारेकरम ना माध्यम थी आपने बाडकनो सर्वांगी विकास केवरिते थाई शके, त्यानी समझ आपडे आपिये चिये, बाडकोने बाडगीत, वार्ता, रमत, गमत इबोज गमतु है छे, तो संकलीत बाड़ विकास सेवा योजना, एटले के ICDS ना माध्यम थी, आपने बाडकोने गमता आवा बाडगीत, वार्ता, रमत, गमत अने सिखवाना सेक्षणिक साधनो, ना मार्फते आपने बाडगोने पूर्व प्राथ्मिक शिक्षण केवी रिते आपू, और बाडगोनो सरवांगी विकास केवी रिते करवो, एटना माटे जुदा जुदा प्रकाना एपिसोड्स आपने प्रसारित करिये छिए, आए जेम शिलाबेने वाद करियें, दर महिनाना पहला आने त्रीजा सोमवारे, आप वंदी गुजरा चैनल उपर आमा निहाडी सक्षो, तेज प्रमाणे, दर महिनाना पहला आने त्रीजा बूधवारे, आ कार्येकरम आप दूर दर्शन उपर, डीडी गिन्नार चैनल उपर आप आने साड़ा चार्थी पांच वाग्याना समय गाडामा आपनी हाडी सको छो, जो आप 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 एपिसोड जो आनो चुकी जाओ, तो महिला आने बाढ़ विकास विभाग नी यूट्यूब चैनल उपर आप आ तमाम एपिसोड आपनी अनुकुरताए, आपनी हाडी स आम मातापिता, वाली, आंगनवाडी कार्यकर औने बाढ़कनी संभाड राखनार तमामने बाढ़कनी आ लक्षनिकताओ, तेमनी शक्तियोंनी समझ होवी खुबज जरूरी छे, बाढ़ घरताना आ कार्यकरम थी, तेमने आमाटे मदद मढ़ शे, औने बाढ़कने तेमना श्रेष्ट बनवामा तेमनों फालो केवो छे, सू करवानू रेशे तेमने, औने बाढ़कने समर्थन औने प्रोचसाहित करवामा आपने आ मददरूप थाशे, आमारी आप सर्वेने विननती छे, के बाढ़ घरतने लगता आप जरूर थी निहार सो, आ 24 लाक्षनिकताओ समझी, आपडे बाढ़क साथे काम करिये, औने बाढ़कने जो युग्यवातारन पूरू पालिये, तो बाढ़कने व्यक्तित्व, संतुलित औने आत्मविश्वास्ती भरेलू हसे, बाढ़क वदु सारी रीते तनावपूर्ण परिस्वेतों नो सामनो करी शक्षे, आगामी जीवन मां बाढ़कने आवनार मांसीक अथवा तो अन्य कोई पन प्रकानी समसी आवो हसे, तो बाढ़क एनो वदु सारी रीते सामनो करी शक्षे, औने तेनी माटे वदु मां हवे हुँ सिलाबेनने विननती करीश, के आगल कार्यक्रम सहरू करावे अलपा मैडमे जेम कहुँ ए प्रमाणे, आपने बाढ़कनी श्रेष्ट शक्तियों ओडखी, एमनी क्षमताओ ओडखी, औने एने कई रीते एक अनुकुल वातावरण आपी शक्किये, ए अंगेनू मार्ग दर्शन, आपनने आपनी साथे जोडायल तजगन श्री निराली पंडित, आप शे, हवे आपने जे आखी 24 एपिसोड नी सिरीज करवा जई रहा चे, एमन केवी रीते आने शुँ चर्चात हवा नी चे, ए अंगे आपने निराली बेन जणाव शे नमस्ते मित्रो, आपने सव एयां उम्रे आंगलवाडी 12 चरित्र घर्तर ना कारेक्रम माटे भेगा थाया छे, आ कारेक्रम 24 एपिसोड मां 12 चरित्र घर्तर अने सकारात्मक शिक्षन नी चर्चा कर छे, सकारात्मक शिक्षन एटले के positive psychology, खासा समय थी भारत देशनी स्कू अने कॉलेजों मां पर एक मुख्य विशाई तरीके उमेरवामां आव्यों छे, पर आज ए विशाई छे positive psychology के सकारात्मक शिक्षन एक हाली स्कूल अने कॉलेजी मां भणवा माटे नथी और त्यांसोदी सिमित पर ना रहवो जोईए, आज ए विशाई छे सकारात्मक शिक आपने उमेरिए, तो आपने जीवन पं खुबच सकारात्मक बनी शके और रही पण शके. हवे तमने वो विचार आवतो हसे कि आ सकारात्मक शिक्षण 6 अने केवीरीते आपने इप्योगी थाई शके तो सकारात्मक शिक्षण थी व्यक्तिना जीवान मा सकारात्मक विचारो औने सकारात्मक संबंधो बने छे जे व्यक्तिना जीवन ने खुबज अर्थ पूर्ण औने परिपूर्ण बनावे छे आपने सकारात्मक संबंधों ना बारामा विचारिये तो सव पहला आपने बाड़क औने मातापितानों विचारावे अने साथे विध्यार्थी औने शिक्षक आंगणवाडी शिक्षक आंगणवाडी कारिय करताओनों पण विचारावे तो जो विध्यार्थी, मातापिता, आंगणवारी कारिय करता ने ध्यानमा राखी ने, आ जे 24 लाक्षण इकताओ छे, जे 12 घरतर चरित्र ने दर्शावे छे, एने आपने जो वहेंचवु होई, तो आपने 6 आदर्शो अथवा के गुणों, अथवा तो मुल्यों ने आपन ध्यान आवे, आ छो आदर्शो कया छे, ए आपने पहला जोईए, तो आदर्श पुन जीवन ने जीवा माटे, व्यक्ति ने शानपन, हिम्मत, मानवता, नियाय, संयम, अथवा तो मिताचार, अने गुणाते ती जेवा आदर्शो नी प्रेणा थाई छे, तो आ आदर्श आपने जीवन-जीवानी कोशिश करिये छे, पन जो आपने आ आदर्शो ने दर्शावा होई, कि आ आ आदर्शो प्रमाणे जीवन-जीवू होई, तो ए आदर्शो ने लाक्ती वक्ती लाक्षनिक ताओ थी, आपने आपना आदर्शो ने परिपुन करी सकिये, तो शानप आदर्श होई जे व्यक्ति मां, जे व्यक्तिने खुबच शान्पन थी जीवानी इच्छा होई, ए व्यक्ति कई लाक्षणिक ताओ दर्शाव से, ए व्यक्ति मां हसे सर्जनात्मकता, जिग्णासा, खुली मानसिकता, परिपेक्षिय, शीखवानी धगस अथवातो शीखव प्रेम, जे व्यक्तिने हिम्मत थी जीवन जीवू छे, ए व्यक्ति खुबच बाहदूर था दर्शाव से, द्रड़ता थी जीवन जीवतु हसे, उनलास थी जीवन जीवतु हसे, अने खुबच प्रमानिक हसे, जेने मानवताने बउज महत्वा आपे छे, जे व्यक्ति जी नियाई भरेला जीवन माटे विजे व्यक्ति नियाई भरेलू जीवन जीवानी कोशिश करे तेना माँ आपने देखा से नित्रुत्व, निश्पक्षता अने समुकारिय। मित आचार के सहियमी जीवन जे जीवतु होई व्यक्ति एना माटे जे लाक्षणिक ताओ अगत्य अनी छे तेछे स्वनी अंत्रण, नम्रता, समजदारी, अनेक शमा अने बहुज लोको छे जे गुणातित जीवन जीवान माँगे छे गुणातित जीवन जीवा माटे नी लाक्षणिक ताओ जे व्यक्तियों दर्शावे तेछे क्रुतग्णता, सुन्दरता अने श्रेष्टा माटे नी प्रशन सा, आशावादी बनवू, आध्यात्मिक बनवू, के आध्यात्मिक ता, अने रमुजी बनवू तो आहती जे बधी लाक्षणिक ताओ, जे दरेक व्यक्ति ना जीवन माँ होई छे, आ बधी आपडी अन्दरत छे, औने जे आधर्शों प्रमाणे आपणे जीवन जीवू होई, ए प्रमाणे आपणे आपडी लाक्षणिक ताओनो उप्योग करीने, आपणे ए अनी चर्चा करिये छे, कारण के आज लाक्षणिक ताओ छे, एक व्यक्ती ने व्यक्तित्व मा ढाड़े छे, पड़ केवी रीते, ए तमारा मनमा विचार आउतो हसे, तो एना माटे आपणे ध्यान दोरिये आपणा फेस उपर, के आपणा मुख उपर, जेमके दरेक व्यक् पासे बे आखो छे, एक नाक छे, बे कान छे, बे होड छे, एक मढ़ू छे, एवी रीते, दरेक व्यक्ति पासे, आ जे मारा मुख उपर छे, ए दरेक अंग ब्यधाना ज मुख उपर, और अने बद्धाज ना फेस उपर छे, तेम छत्ता, दरेक व्यक्ति आटलू बदू अनन्य देखाई छे, तो एनो और्थ M थयो कि आपणा सवने चेहरा नाजे लक्षण छे अने आपणा हावभाव छे, ते आपणने अनन्य बनावे छे, ए ज रीते हवे जो आने आपणे कंपेर करिये आ 24 लक्षण इक ताओ साथे, तो आ 24 लक्षण इक ताओ पण आपणा उनी अंदर छेच, पण ए 24 लक्षण इक ताओने आपणे कई रीते उप्योग करिये छे, आपणा रोजना जीवन माँ, ए आपणने एक अनन्य परसनालीटी के व्यक्तित्व बनावे छे, अवे मानो के मारा माटे नियाई खूब अगत्यानों आदर्श छे, तो नियाई फरियों जीवन जीवा माटे हूँ रोजना जीवन माँ बवज निश्पक्षता बताऊ छू, तो निश्पक्षता दर्शा उचू, हूँ मारा विध्यार्थी नी वच्चे कोई निश्पक्षता करती नती, हूँ बध्धाने सम्मान अंतरेज समझू चू बध्धाने एक स साथे हुँ खुब सारा सब्बंध राखानी कोशीश करूँ छू। तो आना थी जारे लोको जोवे, जारे लोको ने समझ पड़े के प्रेम खुबच अगत्यानों आदर छे, तो आना थी एक छाप पड़े छे मारी के हुँ खुबच प्रेमाण अने निश्पक्ष व्यक्ती छू। तो ए जे छाप पड़े छे मारी, ए एना थी मारू एक व्यक्तित्व घड़ाई छे। हवे ए आपणी उपर छे के आपणे आपणा व्यक्तित्वन नी लाक्षणिक ताओने एक के बैसुधी सिम्वित राखिये के आपणे एने वधारिये के आपणे एने ब्रोडन करिये सकारात्मक शिक्षण एउँ कहे छे पॉजिटिव साइकोलोजी एउँ सजेस्ट करे छे के आपणे जिटली लाक्षणिक ताओ वधारे आपणा जीवन मां उमेरिये अने दर्शाविये आपणा रोजिन दा जीवन मां तो एना थी आपणे एक सारू व्यक्ति बनी शक्ये I insist in English that positive psychology proposes that if we use all the character strengths in our daily life then we tend to become a good person अने सारू व्यक्ति बन्वू कौने ना गमे आपणने सवने सारू व्यक्ति बन्वू गमे अने आपणने सवने खूब गमे के लोको आपणने एक सारा व्यक्ति तरीके ओडखे अने एनो एक खूबत सरण उपाई छे कि आपणे आ 24 ए 24 लाक्षण व्यक्ता ओथी आपणने रोजनु जीवन जीविए और आपणे एने रोजना जीवन मां उप्योग करिए तो हवे आपणे समझी सु दरेक लाक्षण व्यक्ता ने एक संक्षेप में समझी छू के दरेक लाक्षण व्यक्ता नों सु मीनिंग छे के सु अर्थ छे सव पहला अपणे क्रियेटिविटी अर्थ्वातो सरजनात मक्ता जे लाक्षण व्यक्ता छे एना थी आपणे शान पण दर्शाविये छे सर्जनात्मक्ता जारे मनमा आवे त्यारे शुआ मनमा आवे के कलर पूर्वानों, सरस रसोई करवानी, सरस गाई की छे मारी, तो एना थी आपनी सर्जनात्मक्ता दर्शाय छे पर सकारात्मक शिक्षण एउ कैछे के सर्जनात्मक्ता नो उप्योग खाली रंगोडी करवामा, कलर पूर्वामा, गीत गावामा, के सारी रसोई करवामा सुधी सिमित राखवानी जरूर नथी सर्जनात्मक्ता नो साचो अर्थ छे के तमें प्रॉब्लेम सॉल्विंग स्किल्स दर्शाओ, तमें नाना थी नाना के मोटा मोटा जे समस्याओ छे, ए समस्यानो उके लाओ, अलग विचार हो थी, अलग युक्ती हो थी, अनि एक केवी रीत्ते थाई शके जो तमारामा प्रेश्ठा के लाक्षन इकता होई तो, बीजो जे छे ते जिग्नासा, जिग्नासा एटले के के क्योरियोसिटी, जिग्नासा ने हुँँ खाली एक त्रॉन शब्दों मां समझावी, एक छे, इंट्रेस्ट, एटले के रस, तमने कोई पन वस्तुजे करो छे मां किटलो र खाली रस पड़ो जरूरी नथी, पन रस नी आगर तमे वधो, एननी पाचर नी तमे एनी नविन्ता नी शोद करो, और त्रीजुचे ओपन चुए एक्स्पिरियोंस कैसे अनुभव माटे नी निखालस ता, किटला तमे निखालस चो नवा नवा अनुभव माटे, जेटल और एक लाक्षणिक ताओ नान पन थी, आपड़े बाड़को मा उमेरी शक्किये, कि बाड़को ने सिखवाडी शक्किये, खुली मानस्तिकता एउ कैछे, कि तमे अरे जारे निर्णाई लेवा छे, तो तमे निर्णाई कई रीते लो छो, सामे जे पूरावा छे, तमारी स जे छे, तेछे परिपेक्ष्य, परिपेक्ष्य नी तो बीजु नामज शान पन छे, परिपेक्ष्य आपड़ने एउ कैछे, कि जे व्यक्ति मा परिपेक्ष्य खुब अच उच होई, ते मुझबनी सला आपे, जे लोको मा परिपेक्ष्य खुब अच होई छे, ते व्यक् चारो एलुकोना खुबच निश्पक्ष औने खुबच आगड़ पड़ता होई छे अने छेल्ली जे छे शानपण ने लाक्ति वड़क्ति लाक्षनकता ते छे शीखवानी धगस के प्रेम शीखवानी धगस के प्रेम ना बारामा अपड़े विचारिये तो सवती पैला अबी विशयोना बारामा जानवू ए जानवानी जिग्न्यासा राखवी ए आपणने आ लाक्षनिकता दर्शावे छे तो ज्यारे हताशा न समय अने अवरोधो आवे त्यारे आ लाक्षनिकता आपणने टकी र्यावा माटे खुब मदद करे छे बीजु जे आदर्शे ते हिम्मत जे लोको हिम्मत पूर्वक जीवन जिव्वा माटे खुब उत्सुख होए ए लोको सवथी पहला जे लाक्षनिकता नो ने दर्शावता होई छे तेछे बहाद्दूरी बहाद्दूर मानस ना बारामा आपणने वीचारिये तो आपणना मनमा क्यों व्यक्ति आवे कि कोई आगमा पड़ी ने कोई मानस ने बचाईले कि कोई दर्यामा कुदी ने कोई नदीमा कुदी ने कोई डूपता व्यक्ति ने बचावी दे तो बहु बहाद्दूर छे तो हाँ I agree हुँस विकार उचुके व्यक्ति खुब बहाद्दूर छे कोई ना माटे जगडे ज जिम्मा जाईन औने वेट लिफ्टिंग करें, आटला किलो नूँ वेट एमने उचकियू औने पुता नी शारीरिक बहद्दूरी बताई, हाँ आए बहद्दूरी कहवाए, डेफिनेटली कहवाए, पन बहद्दूरी एना सुधी सिमित न थी, मानसिक बहद्दूरी पन उल्लास बहद्द सिंपल भाषा मां दिल थी जिवा वाड़ू व्यक्ति, जरे उल्लास थी मानस जीवन जीवे, तो ए जीवन खुबच दिल थी जीवे, ए हताश ना थाई वारा घड़िये, एमना चहरा उपर हताशा ना आवे, पन खुबच दिल थी जीवन जीवे, औने ए खुबच आकर्शक लागे, एउन अतिक एना जीवन मां प्रोब्लेम्स नहीं होई, के कोई अवरोधो नहीं आवता होई, एने दुख नहीं होई जीवन मां, पड़े दुखी ना थाईन, औने ए जीवन खुबच उल्लास थी, उर्जा थी, शक्ती थी जीवन जीवे छे एटले एने जेस्ट केवाई छे, के उल्लास केवाई छे, बीजु जे छे तेछे प्रमाणिक्ता, प्रमाणिक्ता आपणे नानपण थी शोक्राओने बाड़कोंने सिख्वारत होई छे को जुठू नहीं बोलवानू, खोटू बोलवा थी, आपणे साराव्यक्ती ना जे पोतानी हकिकतनो स्विकार करे छे, खाली बीजानी सामे साच्चु बोलवू ए प्रमाणिक्ता नथी, पन पोतानी माटे भी साच्चु बोलवू, ते भी प्रमाणिक्ता छे, हिम्मत नी जे छेली लाक्षणिक्ता आपणे विचारिये, तो ए छे प्रमाणिक्ता, प्र तानी साथे आपने सच्चाइथी जोडावाना चीए। तो आ हती हिम्मत नी लाक्षनिक ताओ। हवे आपने जो ये मानाव तानी लाक्षनिक ताओ। सामाजिक सदबुध्धी एटले के बहुत जरूरी लाक्षनिक ताओ। बाड़क ने समझावानी खूब जरूर छे के कौनी सामे केवी रीते बोलवू जोई है। कौनी सामे केवी रीते वहवार करवी जोई है। आपने मेमान आया होई तो केवी रीते वाद करवी जोई है। केवी रीते बैसु उठु जोई है। आपने एना थी आपनी एक इमेज बने छे, आपनी एक छाब बने छे। आपने आपने सारा व्यक्तिनी छाब बनावी छे। एटले सामजिक सदबुध्धी एक सारी लाक्षनिकता छे। जे खूब काम्मा उती होई छे। प्रेम, प्रेमनी लाक्षनिकता सव मा होई छे। आपने एक लाक्षनिकता छे। जे सव मा होई छे। आपने कोई ना कोई साथे तो प्रेम करता जहए शे, पर पक्षीज केम ना हुए, जान्वरज केम ना हुए, मालसोनी साथे तो आपने प्रेम करिये छिए, पर प्रेम ना माटे एक बॉँच अगत्यों नो शब्द ए छे, कि जे लोको प्रेम नी लाक्षण इकता बतावे छ एलोको माटे समाज औने संबंधो एक संपत्ती छे औने ए आदर्ष थी जिवन जीवे छे बीजो जो आदर्ष थी जीवन जीवे छे लोको ए छे न्याई न्याई नानपण थी आपणे जोता होये छे घरमा आपना कुटुमा आपना समाज मा आपनने न्याई देखाई छे तो न्याई नी लाक्ष निकताओ छे नित्रुत्व निश्पक्षता समुकार्य नेत्रुत्व एटलेके लीडर्शिप जे लोको बध्धाने साथे लहीने आगण वदे चे एलोको नेत्रुत्वनी लाक्षणिकता दर्शावे चे बिजु छे निश्पक्षता, बद्धाने एक समान गणवा, बद्धाने समानतर रीते गणवा, कि एलोकों साथे वर्तन करूँज, एचे निश्पक्षता, कोई ने ओचु के बद्धारे ना आवे, बद्धाने एक सर्खी रीते आपने समझे, अने बद्धानी साथे एक सर् आपने निश्पक्षता, बिजूचे समुकार्यों, समुकार्यों पण कम्यूनिटी के समाज ने ध्यानमा राखीने आ लाक्षणिक्टा दर्शावे छलोको, जे लोकोमा समुकार्यों छे, एलोको पोताना उद्देश्यों ने, कि पोताना लक्षियोंने नथी ध्यानमा राखता पन बद्धाना दक्षियोंने टीमना के समाजना के देशना के परिवार जैने पोतानू एक समू समझे छे एलोकना लक्षियोंने ध्यानमा राखी ने आगडवते छे हवे आपने जोहे के मित आचार के सैयंती जीवन जीवनारा लोको कई लाक्षनिकता दर्शावे छे सव पहला छे क्षमा क्षमा खुबज अगत्य यानी लाक्षनिकता छे आपने लागे छे के आपने खुबज फरगीविंग होई छे जीवन मा कि आपड़ामा क्षमा तो छे, जने आपड़े लोकों ने क्षमा साथे ज आगडवत्ता होई एछे, पर एवो एक्चुली नथी होतो। आपड़े जारे एनी चर्चा विगतमा करी सुँ जेते एपिसोड मा त्यारे आपड़े समझी सुँ के एक्चुली आनियु विशेश तासुँ छे, तो क्षमा एटले आपड़े लोकों ने बीजा माटे आपड़े कोई द्वेश ना राखिये, आपड़े लोकों ना माटे खराब ना बीचारिये, औने एलोकों नी भूलो ने आपड़े माफ करीन नने आगड़वधिये एलोकों नी साथे रहिए, बीजी जे लाक्षन इकता छे, तेछे नम्रता, नम्रता थी जीवन जीवू एटले के अहंकार वगर जीवन जीवू, बीजी लाक्षन इकता जे तेछे स्वनियंत्रण, एटले के सेल्फ रेगूलेशन, स्वनियंत्रण सौथी पहला आपड़ने एज समझावे के आवेग मां आवी ने नही जीवानों, आवेग पुर्ण निर्णयों नही लेवाना, तो स्वनियंत्रण खाली शारीरिक छे एवू नथी, पड़ मांसिक पण छे, एटले शारीरिक स्वनियंत्रण नी वाद करे तो आपड़ने कईो शब्द ध्यान मा आवे एछे सैयम, के बने खावा पिवा माटे केटलो सैयम छे, हुँ मारा शरीरिनू ध्यान राखू छुके नही, हुँ एक्सराइस करू छुके नही, हुँ कसरत करू छुके नही, तो एपण आपड़ने सैयमी जीवन जीवा माटे प्रोचाहान आपे, और मानसिक सैयम था के मित आछार, एछे, मानसिक सैयम था, के आपड़ने जल्दी रड़ु ना विजाय, आपड़ने बहु आवेग माई ना आपने निर्णयों ना करिये, आपड़ने बहु इम समझदारी आपने केवरी इते दर्शाविये, तो आपने जेते व्यक्ति साथे वातो ना करी शकिये, आपने खुब ज विचारी ने पगलू भरिये, तो एने केवाई समझदारी भर्यू जीवन जीवू. छेल्लू जे आदर्शे तेछे गुणातित जीवन. गुणातित जीवन जीवा माटे बाड़कोने नानपण थी देखाई छे के एमना घरमा गुणातित ताने केटलू बुदू महत्वा आपवा मा आवे छे. बाद आदा सवारे उठी ने भगवाने प्रार्थना करे आभार के एने सु एक कया आदर्श बतावे छे के दर्शावे छे एक गुणातित ता दर्शावे छे. आंगण वाडी मा जारे बधा भेगा थाई और दिवस चालू थाई, दिवस शरू थाई, त्यारे बधा भेगा मडीन और सेना थी चालू करे दिवस तो प्रार्थना थी. पची छे सुंदर्ता औने श्रेष्ठा माटे नी प्रशंसा. सुंदर्ता औने श्रेष्ठा माटे नी प्रशंसा खुब अगत्य नी छे, औने ए सु कैछे के लोको खाली प्रकृत्ती नी सुंदर्ता माटे प्रशंसा नथी करता, पन लोको खाली शारीरिक सुंदर्ता पन आपणने जे प्रशन साँ छे ए आ लाक्षणीता दर्शावे छे बीजी लाक्षणीता छे जे गुणातित्ता दर्शावे ते छे आशा आशा वादी व्यक्ती खुबज आकर्शक व्यक्ती लागे एक यारे हताश ना थाए आध्यात्मिक्ता आध्यात्मिक्ता आपणने खुबज अवरोधो मा खुब सारीरीते टकी रेवानी शक्ति आपे छे। प्रतिकूर्ताव ना चहरामा आरामनी लागणी एछे आध्यात्मिकता। अने छेल्ली जे लाक्षन एकता छे तेछे रमुज। रमुज एटले खाली मस्ती, तोफान, हस्वू एटलूज नथी। रमुज एटले जीवन ने हळवाश थी लेवू। नाना बाड़कोज रमुज थाई शके, ए लोकोनेज अधिकार छे रमुजी स्वभाव राखवानों एवू नथी। कि दरेक उम्मर ना लोकोन नू रमुजी स्वभाव होय, तो एक केवी रीते मदत करे कि तमें जीवन ने हळवाश थी लोचो। तो आ हती 24 लाक्षण एकताओ, जे आपणा छो आदर्शोने दर्शावे छे, आपणे जो आ लाक्षण एकताओ थी जीवन जीविए, तो जे मैं पहला पन कईू, आपणे एक सारू व्यक्ती तरीके ओर्खाई सू, औने जीवी पन शकी सू, आ भार। निरालीबेने खूप सुन्दर रिते, घणी जी विगत्ती आपणने 24 लाक्षण एकताओ वीशे कईू, टूकमा कईए तो, के जो बालक नी आ 24 लाक्षण एकताओ छे, ए 24 लाक्षण एकताओ अंगे जो आपने समझी, औने बालक नी ए लाक्षण एकताओ नो विकास तो बालक मा जे छये छा आदर्शो नी एमने वाद करी, ए दा आदर्शो नो विकास थाए, अने एना द्वारा बालक एक संपूर्णा व्यक्ति बनी शके, ए आत्मविश्वास्ती भरपूर होई, एने एना जीवन नो संतोश होई, अने एने लिदे ए हम्मेशा आनंदित जी जीवन जीवी शके, अने समाज पन एक खुशाल समाज थाए, एने माटे वाली बालकों नी संभार राकता व्यक्ति ओ, अने बालक नी आसपास नू जे वातावरन छे, एमा रहता अन्य व्यक्ति ओ पर जो आ समझे, तो आपने खरेखर बालक ने एक खूप सुन्दर अने स तारू जीवन आपी शक्किये अने आप जरूर थी आगर्णा एपिसोड निहाल जो में तमने पहला पण कहिए ए आगर्णा एपिसोड मा आपने विवित प्रश्णों पन आपना हसे तो एपन आपने लईशु आने त्यारे आमें एनो जवाब पन आपनो पूर्ण प्रयत न करीशु निराली बेन आपने आजे खुब खुब आभर मानिये छे आने आवता एपिसोड मा निराली बेन आने एमनी साथे आपने वाली ले पन शामेल करीशु जेवो आचर्चा मा भागले शे तो आप सर्वनो आभार नमस्ते